Hello friends, welcome to Kids Innovative Learning. क्या आपको पता है मैस्टिक आपके बच्चे को क्रिएटिव और intelligent भी बना सकती है? जी हाँ, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ मैस्टिक एक्टिविटी। क्या होता है ना, बच्चे पेंसिल और कॉपी से परेशान हो जाते हैं, तो आप उनके लिए कुछ इस तरीके की मैस्टिक एक्टिविटी बना सकते हैं। इन एक्टिविटीज़ से क्या होगा कि एक तो बच्चा इंजॉय बहुत करेगा, दूसरा उसकी creativity भी बढ़ेगी, उसकी ऑब्जर्वेशन स्किल अच्छी होगी, आई हैंड कोऑर्डिनेशन अच्छा होगा और उसकी पेंसिल ग्रिप अच्छी होगी। कैसे? तो हम स्टार्ट करते हैं। ये एक्टिविटी आप तीन से बारह साल के बच्चों के साथ खेल सकते हैं। इस एक्टिविटी के लिए आपको क्या चाहिए? इस तरह के कुछ मैचस्टिक्स जिसे आप कलर कर सकते हैं। जैसे मैंने इन्हें सिंपल क्रेयॉन से कलर किया है। आप सिंपल मैचस्टिक्स भी ले सकते हैं। अगर कलर यूज़ करेंगे तो बेबी को ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। इस तरीके के आप फ्लैश कार्ड्स बना लीजिए और इस पर सिंपल कोई भी पैटर्न ड्रॉ कर दीजिए आपके बेबी के एज के अकॉर्डिंग। जैसे मैंने इसमें यहाँ पे ऐसे ड्रॉ किए हुए हैं। सबसे पहले आप सिंपल पैटर्न से ट्राई कीजिए। अगर बच्चा ज़्यादा छोटा है तो आप उसे यहाँ पर पेस्ट करने के लिए भी बोल सकते हैं। आप फेविकॉल यूज़ कीजिए, यहाँ लगाइए और उसको मैस्टिक्स पेस्ट करने के लिए बोलिए। अगर बच्चा थोड़ा बड़ा है तो आप ऐसे फ्लैश कार्ड दिखाइए और उसे बोलिए सेम ऐसा पैटर्न यहाँ पर बना के दिखाए आपको। तो देखिए बेबी ऐसे पकड़ेगा, ध्यान देगा कि कौन सा कलर है और उसे यूज़ करते हुए वो ऐसे पैटर्न को बनाएगा। उसको बहुत मज़ा आएगा। मेरे बेबी को करने में ये एक्टिविटी बहुत मज़ा आया था और वो इसे और भी बहुत बार करता है, बहुत बार रिपीट करता है कि मम्मी मेरे को मैस्टिक्स एक्टिविटी करवा दो। इस तरीके से वो ड्रॉ करेगा, आपको बताएगा। और देखना बच्चे को ये लगाने में, मैस्टिक्स को लगाने में बहुत ध्यान देना पड़ता है। बहुत ध्यान से वो रखेगा, मैस्टिक्स को लगाएगा तो क्या होगा, उसकी जो ये आई हैंड कोऑर्डिनेशन है और इसकी जो ये पेंसिल ग्रिप है वो बहुत अच्छी होगी, जिसके, जिससे उसकी हैंड राइटिंग इम्प्रूव होगी। ठीक है, तो आप पहले सिंपल से ट्राई कीजिए, फिर जो पैटर्न है उसको थोड़ा डिफ़िकल्ट करते चले जाइए। जैसे फिर मैंने स्क्वायर बनाया है, इससे आप बच्चे को पैटर्न्स भी सिखा सकते हैं। पैटर्न्स के लिए भी ये एक्टिविटी बहुत अच्छी रहेगी। तो उसे सिंपल पैटर्न बनाने के लिए बोलिए। ये देखिए इस तरीके से वो हर कलर को देखेगा, ध्यान से ऑब्जर्व करेगा कि किस तरीके से बनी हुई है। स्टार्टिंग में अगर बच्चा नहीं बना पाता है तो आप उसे बता दीजिए कि बेबी ऐसे बनानी है, ये एक्टिविटी ऐसे करना है सिंपली। तो इस तरीके से बच्चा उसको बनाएगा। ये देखिए इस तरीके से आप बना सकते हैं।
उसके बाद आप थोड़े और डिफ़िकल्ट पैटर्न पैटर्न को डिफ़िकल्ट करते जाइए। बहुत से ऐसे बना सकते हैं आप। ये देखिए, फिर मैंने इस तरीके से किया है अलग अलग कलर यूज़ करते हुए ये बनाया है। जब आपका बेबी इस तरह के पैटर्न्स बना लेता है तो आप उन्हें ऐसे पैटर्न्स दे सकते हैं। पहले आप कलर मत यूज़ कीजिए, सिंपल ऐसे रखिए। इस पैटर्न के लिए आप पेपर से या फिर कार्डबोर्ड से देखिए, ऐसे शेप बना लीजिए और फिर उन्हें सेम इस तरीके के पैटर्न बनाने के लिए बोलिए। देखिए, मैं आपको बना के दिखाती हूँ। इससे क्या होगा, बच्चा बड़ा ध्यान से matchstick को अरेंज करेगा और उसका कंसंट्रेशन पावर है वो इम्प्रूव होगा। तो ये एक्टिविटी आप बच्चे को करने के लिए ज़रूर दीजिए। आप देखेंगे कि आपका बच्चा है वो बहुत इंजॉय करेगा ये एक्टिविटी करने में, उसको बड़ा मज़ा आएगा। ये देखिए, आप इस तरीके से दीजिए, बहुत इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है ये। उसके बाद जब आपका बच्चा सिंपल ये कर लेता है तो आप ऐसे पैटर्न को डिफ़िकल्ट कर सकते हैं। ये देखिए, और आप कलर भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें बच्चे को और ध्यान देने की ज़रूरत पड़ेगी कलर यूज़ करने के लिए कि पहले उस कहाँ पे उसको रेड कलर फिक्स करना है, कहाँ ग्रीन लगाना है, और पैटर्न को थोड़ा डिफ़िकल्ट ज़रूर करते जाइएगा। ये देखिए, इस तरीके से जब वो ऐसे पकड़ेगा तो जो उसकी ग्रिप है, पेंसिल ग्रिप, वो भी अच्छी बनेगी। मेरा बेबी है वो तीन साल का है और वो ये एक्टिविटी कर लेता है। बस थोड़ा उसकी शेप में थोड़ा सा चेंज हो जाता है, लेकिन वो एक्टिविटी बहुत अच्छे से कर लेता है। ये देखिए, ये देखिए, आप इस तरीके से बनवाइए बच्चे को। आप एक बार ये एक्टिविटी ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको खुद फील होगा कि एक्टिविटी करने में बच्चों को कितना मज़ा आता है और उनकी कितनी creativity इम्प्रूव होती है। तो आप हफ्ते में दो तीन बार इस तरह की एक्टिविटी ज़रूर कीजिए। मैं आपको सारी एक्टिविटी दिखा देती हूँ, ये सारी शेप्स दिखा देती हूँ। ये देखिए, बस थोड़ा डिफ़िकल्ट करते जाइए बच्चों के लिए। कुछ matchstick activity. Matchstick activity बच्चों के लिए बहुत यूज़फुल रहती है। इससे बच्चों की creativity भी बढ़ेगी, ऑब्जर्वेशन स्किल अच्छी होगी, साथ में बच्चा बिजी भी बहुत रहेगा। इसे नेक्स्ट वीडियो में मैं छः साल से ऊपर के बच्चों के लिए कुछ और इंटरेस्टिंग लॉजिकल एक्टिविटी लेके आऊँगी, जिसे सॉल्व करने में बच्चे को बहुत माइंड यूज़ करना पड़ेगा और उनकी माइंड की एक्सरसाइज होगी, ब्रेन डेवलपमेंट होगा। तो इस तरह की लॉजिकल एक्टिविटी में कुछ क्वेश्चंस होंगे उनके लिए, जैसे कि remove three sticks to leave three square. ऐसे कौन से थ्री स्टिक्स हैं जिन्हें हटाकर थ्री स्क्वायर्स बनेंगे। और भी बहुत से इस तरह की matchsticks एक्टिविटी रहेंगी छः साल से ऊपर के बच्चों के लिए। तो नेक्स्ट वीडियो को ज़रूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ये फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। Thank you, thanks for watching.